नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके चैनल पर मैं हूँ डॉक्टर अन्मूल कुमार आज हम बात करेंगे महिलाओं के मासिक संबंदी गडबडियों के बारे में और दोस्तों मासिक धर्म अगर गडबड हो जाए और नियमित हो जाए उसमें बहुत जादा रक्षरा होने लगता हो या फिर बहुत ही कम मात्रा में रक्षराव हो या फिर दोस्तों बार बार रक्षराव हो रक्षराव के वक्त मासिक धर्म के वक्त अगर चक्कर आवे सरदर्द बना रहे तो इन सारी लक्षनों में आज़ों में होमेपेती उस्दियों के वारे में बात करू उनमें वो निश्टेज हो जाती है और दोस्तों उनका आप देखेंगे कि उनके पूरे दिंचरिया पर इसका बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है तो आईए दोस्तों जानते हैं होमेपेथी में वो कौन कौन सी दवा है जिससे हम अन्यमित मासिक में उप्योग करके महिलाओं को लाब दे सकते हैं इसमें मुख तोर पर जो दवा है वो है दोस्तों पलसा टीला कौफिया कुरूडा मेंगनेसियम कार्बोनीकम इसमें दोस्तों हेमामलिस है इसमें दोस्तों आप देखेंगे कि बोविस्टा जैसे लक्षन आपको देखने को मिलते हैं कौस्टिकम है ये सारी दवाईयां दोस्तों महिलाओं के अनियमित मासिक धर्म को नियमित करके उनमें दोस्तों एक तेज ला देता है और इस तरह से आप कर सकते हैं कि उन्हें एक स्वास्त लाब देता है मुख तोर पर जब हम पलसा टीला की बार्त करते हैं तो पलसा टीला महिलाओं की एक संगनी के रूप मैं जानी जाती हैं उमे पेठी में और इसमें अगर आप देखेंगे किया कि महबारी अन्यमित होगी बार-बार होता है कई बार बहुत ही कम मातरा में जब बलड आता है तो दोस्तों आप वहां पलसा टीला दे सकते हैं महिलाएं जब चलती फिरती हैं तो दोस्तों आप देखेंगे कि रक्सराव जादा बढ़ जाता है और रात को रक्सराव अगर कम हो वेशी रोगनी जो बहुत ही सेंसिटिव हो वहाँ पर अगर आप पलसर्टिला देंगे तो उनमें ये दवा बहुत ही अच्छा काम करता है आपको देखने को मिलते हैं जो स्वेट परदर का लक्षन आपको देखने को मिलेगा तो आप पलसर्टिला देकर ऐसी सेंसिटिव महिलाओं को जो तुरंत रोग देती हैं उनके लिए ये बहुत अच्छा है पलसर्टिला पर मेरा वीलियो है उसे जाकर देख भी सकते हैं और दोस्तो इसमें जो दूसरी दवा है मेंगनेसियम कार्बोनीकम इसमें आप देखेंगे कि रक्सराव जो है सिर्फ रात को होगा और दोस्तो आप अगर जग जाती है तो आपका रक्सराव भी बंद हो जाता है ये बहुत ही पिकुलियर सिम्टम है मेंगनेसियम कार्ब क रक्सवराव जारी होने से पहले जुकाम हो जाता है नाक बंद रहने लगते हैं परसब जैसी पीडा होती है जो फॉल्स लेवर पैन होते हैं वो मेगनेसियम कार्ब का लक्षन है और ऐसे रोगनी को अगर आप मेगनेसियम कार्ब देते हैं अनियमित मासिक धर्म में तो दोस कास्टिकम महवारी शिर्फ दीन को होती है हमने अभी बात की की मेंगनेशयम कार्व का रात में होता है और दोस्तों कास्टिकम का जो है सिर्फ दीन को होता है रोगनी लेट जाती है तब स्राव बंद हो जाता है रात को रक्सराव नहीं होता दोस्तों इस तरह का जो लक्षन है और आप देखेंगे कि जो बोविष्टा दवा है बोविष्टा कास्टिकम का जस्ट अपोजिट है बोविष्टा में रखसराव रात को होता है और जब रोगनी लेट जाती है उठते ही बंद हो जाता है महवारी पर दो हपते बाद होती है आप देखते क्या है कि एक period of time के बाद महावारी फिर से रियाकर हो जाता है इस तरह का जो बार-बार frequent frequent men's जो आते हैं उसमें दोस्तो बोविष्टा बहुत अच्छा काम करता है पेडू में दर्द रहेगा यह बोविष्टा का लक्षन है और दोस्तो कास्टिकम में हमने बात की कि महावारी सिर्फ दीन को होता है बोविष्टा में सिर्फ रात को होता है अगली दवा जो है दोस से चार दिन तक होता है जो नॉर्मल ब्लड फ्लो होते हैं मासिक धर्मके वक्त वो 3-4 दिन तक होते हैं इसमें आप देखेंगे कि 7 दीन 8 दीन और बहुत ज्यादा मात्रा में जब बलड का दोस्तों फ्लो हो तो वहां पर हेमामिलिस देकर महिलाओं को लाप पहुंचाए जा सकता है रखसराओ जब होता है तब लगतार लगतार बना रहता है एक सार सा मतलब की लगतार बलड फ्लो होते रहते हैं ऐसे में महिलाओं एनेमिक हो जात उनमें वो निश्टेज हो जाती है, उनको कोई काम करने में दिल नहीं लगता है, ऐसे में आप देखेंगे कि अगर आप इसे महिलाओं को हैमामलीस देते हैं, मदर टिंचर में अगर आप देते हैं तो उनको ज़्यादा लाब देखने को मिलता है, दोस्तों इसमें आप और एक कमजोडी तो देखने को मिलेगा ही, क्योंकि अतधिक सराव के कारण उनमें जो कमजोडी आती है वो आपको पुर्न रूप से दिखेगा, ऐसे महिलाओं में आप हैमामलीस देकर आप पहुचा सकते हैं, अगली दबा जो है दोस्तों कौफिया कुरूडा, इसमें मह अगली को भी महवारी दोपर बाद होती है, ये बहुत ही फिक्लियर सिंटम है, आप्टर नून के बाद अगर महवारी हो तो कौफिया कुरूडा उसकी दबा होगी, बुक्त तोर पर जो महिलाएं हैं, दोस्तों आप देखेंगे कि पलसा टिला की महिलाएं बहुत सेंसिट पतली दूबली होती है, चिरचिरापन की सिकार होती है, और कौफिया कुरूड़ा में जो दर्द की जो अधिक्ता होती है, वो आपको देखने को मिलेगा, और अगर मेंस आप्टर नून के बाद, दोपर के बाद हो तो दोस्तों वहाँ पर कौफिया कुरूडा देकर महिलाओं के लिए एक बहुती खास दवा है, वो है दोस्तों सीपिया, सीपिया में आप देखते क्या है, कि जो बहुती पतली दूबली महिलाएं हैं, बहुती चिरचिरा युप्त महिलाएं हैं, वो अकेले में रहना पसंद करती हैं, वैसे महिलाओं में अगर महवारी अन जोगनी या नुभव करती है कि जरायो आदी सब जो है अंग निकल जाएंगे जो प्रोलेप्स आप यूटरस जैसे आपको भान होते हैं वहाँ पर सीप्या बहुत अच्छा काम करता है आंत्रीक यंग योनी द्वार से बाहर खिसक आने का जो डर होता है महिलाओं में और वो क्रोस लेख डपने को रखती है कि कहीं मेरा गरभासे योनी से बाहर ना आ जाए इस तरह का जो लक्षन सीप्या में देखने को मिलता है तो दोस्तों वहाँ पर अगर आप सीप्या देते हैं तो महिलाओं का मासिक धर्म ठीक हो जाता है और इसमें आप देखते क्या है कि मह पहिलाओं में दर्द बना रहेगा कभी कभी बहुत जादा मात्रा में बलड आएगा बहुत कम मात्रा में बलड आते है ऐसे लक्षनों के लिए यह दवा बहुत ही खास है तो दोस्तों आज के लिए इतना है